हेलो दोस्तों, आज है 23 दिसंबर 2021 और 23 दिसंबर 2021 से जितने भी हरियाणा करंट अफेयर के क्वेश्चन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ पिछली हरियाणा करंट अफेयर का रिवीजन करेंगे और हर क्वेश्चन के बारे में इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट पढ़ेंगे विद haryana GK. और लास्ट में आपके लिए haryana GK का टेस्ट भी आप उसे भी देखकर जरूर देखें। और आप इस करंट अफेयर की पीडीएफ फाइल को डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, उसे ज्वाइन करके वहां से भी ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा राज्य में किसके द्वारा फ्री ऑनलाइन डॉक्टर सर्विस सात को लॉन्च किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल के द्वारा। अब दोस्तों पढ़ लेते हैं होता क्या है। सीएम मनोहर लाल ने सेवा इंटरनेशनल नामक एनजीओ की फ्री ऑनलाइन डॉक्टर सर्विस सात को हरियाणा में लॉन्च किया है। इस सर्विस के माध्यम से राज्य का कोई भी व्यक्ति इस मोबाइल नंबर पर कॉल करके बीमारी संबंधी डॉक्टरों से अपनी राय ले सकता है। अब दोस्तों जिक्र हुआ था मनोहर लाल का, तो इसके बारे में पढ़ लेते हैं क्योंकि ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। इनका जन्म हुआ था 5 मई उन्नीस सौ चौवन को निदाना गांव महम रोहतक में और मनोहर लाल ने पहली बार 26 अक्टूबर 2014 को हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। और चौदहवीं विधानसभा तक राज्य में लगातार कुल मुख्यमंत्रियों की संख्या के हिसाब से ये इक्कीसवें हैं, जबकि व्यक्तिगत रूप से दसवें हैं। और इनका चुनाव क्षेत्र करनाल से। और दूसरी बार शपथ ली थी सत्ताईस अक्टूबर 2019 को और इन्होंने विधायक के रूप में कैथल के कयोड़ गांव को गोद लिया था। अब दोस्तों इनके विभाग के बारे में पढ़ लेते हैं क्योंकि ऐसे क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में। ये हरियाणा के वित्त मंत्री है और ये हरियाणा के ऐसे पहले मुख्यमंत्री जो वित्त मंत्री भी बने साथ ही साथ। नगर व ग्राम आयोजन व शहरी संपदा विभाग भी इन्हीं के पास है। जन स्वास्थ्य अभियांत्रिक विभाग, सिंचाई व जल संसाधन विभाग, सूचना प्रौद्योगिकी विभाग, इलेक्ट्रॉनिक तथा संचार, सूचना लोक संपर्क एवं भाषा, आवास योजना, न्याय प्रशासन तथा पर्यावरण तथा जलवायु परिवर्तन विभाग भी इन्हीं के पास है। और वास्तुकला हो या सामान्य प्रशासन हो, सीआईडी विभाग भी इन्हीं के पास है और यहाँ से क्वेश्चन बन चुका है सीआईडी से। और कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग भी इन्हीं के पास है। और राज्य भवन मामले तथा अन्य विभाग जो किसी अन्य मंत्री के पास नहीं है वो सभी मुख्यमंत्री के पास है। क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा सरकार ने तालाब एवं अपजल प्रबंधन प्राधिकरण के उपाध्यक्ष की रिटायरमेंट उम्र को पैंसठ से अब कितना कर दिया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो अड़सठ वर्ष कर दिया है। अब दोस्तों पढ़ लेते हैं इसके बारे में। हरियाणा सरकार ने तालाब एवं अपजल प्रबंधन प्राधिकरण एक्ट में संशोधन करके विधेयक पास करवा दिया है। संशोधन केवल इतना किया है कि अब अथॉरिटी में कार्यकारी उपाध्यक्ष, तकनीकी सलाहकार और सदस्य सचिव की रिटायरमेंट उम्र को अड़सठ साल कर दिया है, जो पहले पैंसठ वर्ष थी।
अब दोस्तों जिक्र हुआ था उपाध्यक्ष चेयरमैन से संबंधित है, तो इन्हीं के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं। हाल ही में रणधीर गोलन को हरियाणा पशुधन विकास बोर्ड का चेयरमैन बनाया है। पहले ये हरियाणा पर्यटन निगम के चेयरमैन थे और इस पद से इन्होंने सत्ताईस नवंबर को इस्तीफा दे दिया है। और बात करें राइट टू सर्विस कमीशन या फिर सेवा का अधिकार आयोग की, तो इसकी स्थापना हुई थी 2014 में और वर्तमान में इसका चेयरमैन है टीसी गुप्ता। और नेक्स्ट है हरियाणा हाउसिंग बोर्ड, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इकहत्तर में और वर्तमान में इसका अध्यक्ष है राजदीप फोगाट। और बात करें हरियाणा रेड क्रॉस सोसाइटी की, तो इसका चेयरमैन होता है मुख्यमंत्री और वाइस चेयरमैन है वर्तमान में सुषमा गुप्ता। क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा के किस जिले में चौवनवीं राज्य सब जूनियर बैडमिंटन प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन है तो रोहतक में। अब दोस्तों पढ़ लेते हैं, रोहतक में चौवनवीं हरियाणा राज्य सब जूनियर बैडमिंटन प्रतियोगिता का आयोजन 23 से 26 दिसंबर 2021 तक किया जाएगा। अब दोस्तों जिक्र हुआ था खेल या उनसे संबंधित है, तो हाल ही में हरियाणा के जिन भी कोचों को द्रोणाचार्य अवार्ड दिया गया 2021 में, उनके बारे में पढ़ लेते हैं। दोस्तों ये द्रोणाचार्य अवार्ड दो प्रकार का होता है, एक लाइफ टाइम अवार्ड होता है जबकि एक रेगुलर कैटेगरी में अवार्ड होता है। तो लाइफ टाइम अवार्ड मिला दोस्तों ये दो को, सरकार तलवार को और कोच आसन कुमार को, जबकि द्रोणाचार्य अवार्ड रेगुलर अवार्ड में मिला है ये एक व्यक्ति को, तो किसको मिला है? तो कोच दोस्तों प्रीतम सिवाच। और बात करें Dhyanchand life time achievement award की, तो ये दो को मिला हरियाणा के दो व्यक्तियों को, सज्जन सिंह को और विकास कुमार को। और दोस्तों मैंने हाल ही में हरियाणा के जिन भी खिलाड़ियों को 2021 में खेल अवार्ड और जिन भी व्यक्तियों को 2021 में पद्म पुरस्कार दे रखे उनके ऊपर एक डिटेल से वीडियो बना रखी है, उसका लिंक नीचे मिल जाएगा, उसे जाकर जरूर देखें। उस वीडियो से नेक्स्ट एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन जरूर बनेंगे। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा के किस जिले में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन है तो करनाल में। अब दोस्तों पढ़ लेते हैं, मुख्यमंत्री मनोहर लाल के प्रयास से जल्द ही करनाल के दाहा में 26 एकड़ में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनने जा रहा है। दिल्ली और मोहाली के बाद अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मुकाबले करनाल में हो सकेंगे। ये स्टेडियम इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिलिंग और भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के मानकों के हिसाब से बनाया जाएगा। अब दोस्तों जिक्र हुआ था क्रिकेट या स्टेडियम का, तो साथ ही साथ इनके बारे में कुछ पढ़ लेते हैं। दोस्तों फरीदाबाद जिले में भी ऑस्ट्रेलिया देश की तर्ज पर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाया जा रहा है। उसका नाम क्या तो राजा नाहर सिंह क्रिकेट स्टेडियम को अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर का बनाया जा रहा है, ये भी आपको याद रखना है। और हाल ही में हरियाणा से संबंधित क्रिकेटर कपिल देव को पीसी चंद्रा पुरस्कार 2021 भी मिला था। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा के किस जिले की बिंदु सेतिया का नाम एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज हुआ है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो गुरुग्राम जिले से बिलोंग करती है। अब दोस्तों पढ़ लेते हैं, गुरुग्राम की बिंदु सेतिया ने एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करवाया है। बिंदु सेतिया ने बताया है कि उन्होंने अठासी देशों और उनकी राजधानियों को एक मिनट में याद करके यह रिकॉर्ड बनाया है। अब दोस्तों जिक्र हुआ था गुरुग्राम का, तो इसके बारे में जान लेते कुछ।
गुरुग्राम जिले में स्थित इंटरनेशनल सोलर अलायंस में देश का पहला कौशल विकास उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया गया है और गुरुग्राम जिले के कासन गांव में बायोडायवर्सिटी या फिर जैव विविधता पार्क बनाया जाएगा। और हाल ही में गुरुग्राम में स्थित सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान को केंद्र सरकार ने रामसर कन्वेंशन सूची में शामिल किया है और झज्जर जिले के बिंडावास वन्य जीव अभ्यारण्य को भी सूची में शामिल किया गया। हरियाणा से दो को शामिल किया गया था हाल ही में। और 15 अगस्त 2021 के स्वतंत्रता दिवस पर हरियाणा के राज्यपाल ने गुरुग्राम जिले में राष्ट्रीय ध्वज फहराया था। और देश का पहला ग्रेन एटीएम या फिर अनाज एटीएम गुरुग्राम जिले के फर्रुखनगर में स्थापित किया गया है। क्वेश्चन नंबर छः है, हरियाणा के किस जिले की बेटी सुरभि का चयन इसरो में हुआ है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो करनाल से बिलोंग करती है। अब दोस्तों पढ़ लेते इसके बारे में। करनाल जिले के इंद्री से बिलोंग करने वाली सुरभि का चयन भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र या फिर इसरो में हुआ है। अब दोस्तों जिक्र हुआ था डीआरडीओ का, तो इसके बारे में पढ़ लेते हैं। इसे defence research and development organisation कहते हैं। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में, इसका मुख्यालय दिल्ली में और इसका वर्तमान में अध्यक्ष है डॉक्टर सतीश रेड्डी। अब दोस्तों जो भी हमने पढ़ा उसका फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि आपका लाइक और सब्सक्राइब मेरा भी हौसला बढ़ाता है और मैं आपके लिए बढ़िया से बढ़िया वीडियो लाने की कोशिश करता हूं। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा राज्य में किसके द्वारा फ्री ऑनलाइन डॉक्टर सर्विस सात को हरियाणा में लॉन्च किया गया है? तो मनोहर लाल ने इसको लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार ने तालाब व अपजल प्रबंधन प्राधिकरण के उपाध्यक्ष की रिटायरमेंट की उम्र को पैंसठ से अब कितना कर दिया है? तो अड़सठ वर्ष कर दिया है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में चौवनवीं हरियाणा राज्य सब जूनियर बैडमिंटन प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा? तो रोहतक में किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा के किस जिले में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा? तो करनाल के दाहा में बनाया जाएगा। दोस्तों अगर आपको हरियाणा करंट अफेयर की एक दो तीन साल की पीडीएफ चाहिए तो नीचे लिंक दिया वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर नीचे आपको व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, उस पर मैसेज करके भी आपको हरियाणा करंट अफेयर की पीडीएफ मिल जाएगी। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले की बिंदु सेतिया का नाम एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज हुआ है? तो गुरुग्राम जिले से बिलोंग करती है बिंदु। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले की बेटी सुरभि का चयन इसरो में हुआ है? तो करनाल के इंद्री से बिलोंग करती है सुरभि। अब दोस्तों haryana GK का रिवीजन कर लेते साथ ही साथ। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणवी भाषा को खालिस्तान लिपि का उपयोग करके लिखा जाता है? तो देवनागरी लिपि का उपयोग करके लिखा जाता है। नेक्स्ट है, मार्कंड नदी किस जिले से हरियाणा में प्रवेश करती है? तो अंबाला जिले से। नेक्स्ट है, शेख चिल्ली का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो कुरुक्षेत्र के थानेसर में, और इसे हरियाणा का ताजमहल भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, कौन सा झील भगवान विष्णु को समर्पित है? तो सनित सरोवर दोस्तों ये भी कुरुक्षेत्र में है। नेक्स्ट है, हरियाणा को खालिस्तान श्रेणी में वर्ष 2014-15 का कृषि कर्मण पुरस्कार मिला था, तो धान श्रेणी में मिला था दोस्तों ये।
नेक्स्ट है, राष्ट्रीय सौर ऊर्जा संस्थान किस शहर में स्थित है? तो गुरुग्राम में स्थित है दोस्तों ये। नेक्स्ट है, किस भारतीय रेसलर ने रियो ओलंपिक 2016 में महिला फ्री स्टाइल में कांस्य पदक जीता था? तो साक्षी मलिक ने जीता था, ये मोखरा से बिलोंग करती है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय विद्युत प्रशिक्षण संस्थान का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो फरीदाबाद जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, हरियाणा की वह पहली महिला कौन है जिसने 2013 व 2017 में चीन और नेपाल की ओर से एवरेस्ट पर्वत पर चढ़ाई की थी? तो अनीता कुंडू दोस्तों हिसार से बिलोंग करती है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय स्थापित है? तो सोनीपत में स्थापित है। अब दोस्तों हरियाणा करंट अफेयर का रिवीजन कर लेते हैं, टॉपिक बेस्ट है क्योंकि ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं और आपका साथ ही साथ पुरानी हरियाणा करंट अफेयर का रिवीजन हो जाता है। क्वेश्चन नंबर वन है, फरीदाबाद जिले में model road safety knowledge centre का उद्घाटन किसने किया था? तो शत्रुजीत कपूर ने किया था। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में एशिया का पहला mechanised agri waste management plant स्थापित किया जा रहा वर्तमान में? तो हिसार जिले की एच यूनिवर्सिटी में। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार राज्य गीत की रचना कार्यक्रम के तहत लेखक व कवि को कितने लाख रुपए की राशि देती है? तो एक लाख रुपए की राशि देती है। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा राज्य में खेलो हरियाणा यूथ गेम कब से कब तक आयोजित करवाए गए थे? तो 27 अगस्त से 29 अगस्त तक आयोजित करवाए गए थे दोस्तों, और खेलो इंडिया यूथ गेम की तर्ज पर ये करवाए गए थे। नेक्स्ट है, कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए कौन सा देश हरियाणा राज्य का मॉडल अपनाएगा? तो थाईलैंड देश है। और दोस्तों हरियाणा करंट अफेयर को पढ़कर जरूर जाना, क्योंकि जो भी HSSC के पिछले एग्जाम हुए हैं उनमें बहुत बड़ी मात्रा में हरियाणा करंट अफेयर पूछी गई है और नेक्स्ट एग्जाम में भी पूछी जाएगी। क्वेश्चन नंबर छः है, हरियाणा सरकार ने सरकारी परियोजनाओं की भूमि अधिग्रहण के लिए कौन सा बैंक बनाने की घोषणा की है? तो भूमि बैंक स्थापित किया जाएगा और ये पायलट प्रोजेक्ट के रूप में सबसे पहले करनाल में स्थापित होगा। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में उत्तर भारत का सबसे बड़ा एयरपोर्ट रनवे बनाया जाएगा? तो हिसार में बनाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, हरियाणा राज्य ने टोक्यो ओलंपिक में कुल कितने पदक जीते हैं? तो तीन पदक जीते दोस्तों, सिंगल इवेंट की बात करें, और दो खिलाड़ी हरियाणा के हॉकी टीम में भी थे जिसने कांस्य पदक जीता था, ये भी आपको याद रखना है। और दोस्तों क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि टोक्यो पैरालंपिक में हरियाणा ने कुल कितने पदक जीते थे? तो हरियाणा के पांच खिलाड़ियों ने छह पदक जीते थे दोस्तों टोक्यो पैरालंपिक में। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में centre of excellence for athletic का निर्माण करवाया जाएगा? तो पंचकुला में, और उसका हेड बनाया जाएगा नीरज चोपड़ा को। क्वेश्चन नंबर दस है, हरियाणा राज्य के किस खिलाड़ी ने टोक्यो ओलंपिक के समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक की भूमिका निभाई थी? तो बजरंग पुनिया ने, जबकि टोक्यो पैरालंपिक की बात करें तो उसमें टेकचंद थे। लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में हरियाणा के किस जिले ने बुजुर्गों के लिए केयरवेल ऐप लॉन्च की है? तो हिसार जिले ने लॉन्च की है। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में गीता विश्वविद्यालय बनाया जाएगा? अगर आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, और हरियाणा करंट अफेयर की पीडीएफ आप नीचे से डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और थैंक यू सो मच आपका वीडियो देखने के लिए।